दोस्तों यहाँ पर हमारे पास है Honda S P एक सौ पच्चीस। आप देख पा रहे हैं ये बाइक बिल्कुल न्यू मॉडल है और दो हज़ार बाईस की बाइक है। और इसमें फिलहाल अभी हम जो है प्रोटेक्शन यूज कर रहे हैं। देख पा रहे हैं यहाँ पर आकाश को हमने बहुत अच्छे से ट्रेन कर दिया है। ये जो बीट दिया है दोस्तों हमने देख पा रहे हैं, और ये बीट जो है एक तो दाग के तौर पे भी काम आएगा और आराम से सीधा कटेगा। दूसरी बात क्या है कि यहाँ पर जो हम कट कर रहे हैं तो ये कट जो है बीट के ऊपर से यहाँ पर से कट हो रहा है इस तरह से, तो ये जो है आपका मडगार्ड पे दाग नहीं आएगा। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर बीट का यूज किया गया और काफ़ी अच्छा ये प्रोटेक्शन देखने में भी डिजाइन अच्छा लग रहा है। इसके ऊपर से भी अगर रेड का यहाँ पर इस्तेमाल कर देंगे तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा। हालांकि ये विनाइल है, ये अभी निकल जाएगा, लेकिन बाद में इसको निकालने के बाद यहाँ पर रेड का भी यूज करने से काफ़ी अच्छा रहेगा। देख पा रहे हैं इस बाइक में यहाँ पर स्मोक ब्लैक यूज होगा, क्योंकि ये सब जो देख पा रहे हैं यहाँ पर देखिए ये दाग धब्बा लगा हुआ है, ये स्क्रैच आ गया है, सॉइल मार्क्स आ गया है, यहाँ पर ग्रेवल देख पा रहे हैं। तो फिलहाल Honda shine का जितना भी ये बाइक है होंडा एसपी का, इस ये ग्रेवल बहुत जल्दी ही इसका जो है कलर चला जाता है। तो यहाँ पर भी अभी हम स्मोक ब्लैक का यहाँ पर यूज करेंगे। फटाफट हम यहाँ पर स्मोक ब्लैक ले लेते हैं, उसका क्या माप है, मेजरमेंट क्या है वो अभी हम माप लेते हैं। तो ये चाकू लेते हैं, आप देख पा रहे हैं हमने चाकू में भी जो है यहाँ पर आकाश जो है कलाकारी कर दिया है। इसका जो मेजरमेंट है दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं ये आपका चौदह इंच आ रहा है, लेकिन पंद्रह इंच आपको लेना है और यहाँ से नापना होगा। और ये तेरह इंच आ रहा है, ये बारह इंच आ रहा है, लेकिन आपको तेरह इंच लेना होगा। शुरुआत नहीं दिखा पाए, हालांकि शुरुआत वो उतना बुकरादी दिखा रहा जरूरी नहीं है। फिलहाल अभी एक चीज़ और आपको दिखा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे हैं हमारे पास एक स्टड्स का हेलमेट है और ये हेलमेट में एक काफी जबरदस्त हम यहाँ पर डिजाइन बनाने वाले हैं। इस साइड जो हमने रेप चढ़ाया है वो भी स्मोक ब्लैक का रेप चढ़ाया। आपको यहाँ पर देखने में धुंधला लग रहा होगा, लेकिन जब इसको हम यहाँ पर निकालेंगे, ये वाला ये वाला को देखिए, ये वाला को जब हम निकालेंगे तो इसका शाइनिंग जो है बहुत ही ज़बरदस्त शाइनिंग आएगा, बहुत ही यूनिक। इस साइड में शाइनिंग वाला ब्लैक, इस साइड में शाइनिंग वाला ब्लैक, बीच में मैट ब्लैक, यहाँ पर मैट ब्लैक और इसका रेड का डिजाइनिंग होगा। काफ़ी अच्छा ये डिजाइनिंग होगा, तो ये नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे। फिलहाल जो हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं तो ये आपको फटाफट बना करके दिखा दे रहे हैं। ये हमारा कट हो गया है और कट होने के बाद ये अभी यहाँ पर निकल जाएगा इस तरह से। इसको अभी निकाल देते हैं, देखिए ये ये निकल गया, ये निकल गया दोस्तों। इसके ऊपर से जो है एक बिट वाइट सॉरी रेड का चल जाएगा और आप देख पा रहे हैं एक जरा सा भी यहाँ पर जो है चाकू नहीं चलेगा, क्योंकि ये बीट के बीच में जो चाकू चलता है ना गैपिंग में, इसकी वजह से जो है आपका मेडगार्ड या फिर टैंक जहाँ भी जो भी लगा रहे हो वहाँ पे चाकू नहीं चलेगा, दाग नहीं आएगा। बाद में इसको निकालेंगे ये बिल्कुल फ्रेश रहेगा। दोस्तों देख पा रहे हैं ये जो है इसको पहले हमने बहुत अच्छे से शैम्पू पानी से साफ किया है और यहाँ पर हॉट गन मार दिया है, क्योंकि जो भी अगर तरल पदार्थ है वो निकल जाता है हॉट एयर गन से। अब इसको आराम से लगाएंगे और इसको हम ही लगाएंगे, इसको आकाश भी लगा सकता है लेकिन आकाश को नहीं दे रहे, इसको हम लगा रहे हैं। इसको लगाने के लिए दोस्तों ये पन्नी को जो है आपको आधा निकालना होता है इस तरह से, और इसको इधर से यहाँ पर नाप लीजिए, यहाँ पर नाप लीजिए और इधर इसको इस तरह से बिठाइए आधा में, और नीचे भी देख लीजिए आपका बराबर है कि नहीं। तो यहाँ से पन्नी निकला हुआ है, यहाँ से आप बिठाते जाइए इस तरह से।
दोस्तों इधर कंप्लीट हो गया है। अब इधर का आपको इस तरह से उठाना है ऐसा, और ये वाला पन्नी को आपको टानना है, ये वाला पन्नी को टान के निकाल देना है इस तरह से। और इधर का बहुत आसानी से आपको ये जो हुआ है बहुत ईजिली हो जाएगा। इधर आ जाओ, पकड़ो उसको। दोस्तों ये देख पा रहे हैं हमने ये इंस्टॉल कर दिया है। ये सब जो थोड़ा थोड़ा सा बिंदा सब रह गया, इसको हल्का सा आप चाकू मार के थोड़ा सा एयर निकाल दीजिएगा तो ये ऐसे बैठ जाएगा। देखिए ये हमने हड़बड़ी में किया, हालांकि नहीं होता है लेकिन बहुत जल्दीबाजी में किया था। फाइनल स्टेप जो इसका आता है दोस्तों, इसका जो एक लेयर आता है ये अभी यहाँ से निकाल रहे हैं। देखिए ये निकालने के बाद इसका शाइनिंग देखिए, देखिए काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है, काफ़ी यूनिक। दोस्तों ये प्रोटेक्शन जो है आपका सभी बाइकों में होना चाहिए। आप लोग के अगर जो भी मेट ब्लैक का बाइक है, सॉरी स्मोक ब्लैक का बाइक है, ब्लैक बाइक है, उसमें इस तरह के प्रोटेक्शन आप लगा लेंगे। बाइक जो गिरती है साइड से गिरती है, उस साइड से गिरती है, तो यहाँ पर बहुत जल्दी स्क्रैच आने का खतरा हो सकता है। इसलिए दोस्तों ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर अभी रेड बीट हम यहाँ पर लगा देंगे, ये देखने में काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और अभी यहाँ पर ग्रेवल में भी हम चलते हैं, ग्रेवल भी लगा देते हैं। तो ग्रेवल भी यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो गया है, देख पा रहे हैं। हमने दो पार्ट में लगाया, हालांकि एक पार्ट में भी लगा सकते हैं लेकिन उसमें ज़्यादा बर्बाद होगा। आप देख पा रहे हैं इधर का जो, इधर से आपको कम से कम दो फीट लेना पड़ेगा, डेढ़ फीट लेना पड़ेगा, इधर से दो फीट, चार फीट पाँच फीट में ये चार फीट लगभग लगेगा। इसलिए हमने जो है शॉर्ट में यहाँ पर थोड़ा सा ज्वाइंट होगा लेकिन पता नहीं चलेगा। तो ये आपका चीप एंड बेस्ट में होगा, कम रेट में ये हो जाएगा आपका। तो ये हमारा ग्रेवेल भी आप देख पा रहे हैं कंप्लीट हो गया। और इसका फाइनल जो है अभी हम यहाँ से इसको निकाल दे रहे हैं, ये अभी कट होगा यहाँ पर। तो ये देखिए इसको इस तरह से निकालते हैं तो इसका जो शाइनिंग है अभी आप देखिए काफ़ी खूबसूरत, बिल्कुल न्यू हो गया, देख रहे हैं। तो इस तरह से ये ग्रेवल भी, अगर ग्रेवल में भी आपका इस तरह से कलर छूट रहा है दोस्तों तो ये आप लगा लीजिए। स्मोक ब्लैक काफ़ी अच्छा है, टैंक में भी लगा सकते हैं। हालांकि इसका टैंक का कलर थोड़ा सा ब्लू है तो आप स्मोक ब्लैक यहाँ पे भी लगा भी सकते हैं, वो भी चलेगा। या फिर यहाँ पर कोई दूसरा सा डिजाइन, हालांकि इस तरह का बहुत सारा वीडियो हमने आपको दिखाया है, वो आप लगा सकते हैं। और यहाँ पर अभी हमने आपको बताया यहाँ पर रेड बीट का डिजाइनिंग होगा और ये देख पा रहे हैं ये हमने यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया है। देखिए इधर से देखिए, इधर से देखिए, ये सब चीज़ जो है दोस्तों इस बाइक में बहुत ज़रूरी है। कोई भी बाइक हो दोस्तों, इस तरह के प्रोटेक्शन आपके लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत मायने रखता है। ये सब चीज़ जो है दाग धब्बा नहीं लगने देता है और जो पेंट है उसको भी नहीं निकलने देता। हालांकि इसका ग्रेवल का जो पेंट है वो तो पहले से ही Honda shine में, होंडा एसपी में बहुत ज़्यादा शिकायत आता है कि सबसे पहले यहीं का पेंट निकलता है इसका। कोई पेंट निकले ना निकले, टैंक का तो खैर बहुत अच्छा पेंट रहता है, लेकिन ग्रेवल का जो पेंट है बहुत जल्दी निकल जाता है। बाद में जो है डिक्की वगैरह का पेंट निकलता है। देखिए डिक्की सही है लेकिन ग्रेवल का पेंट निकल गया। बाइक बिल्कुल नहीं हुई, आप देख पा रहे हैं एकदम न्यू बाइक है। इधर का भी इसको निकाल देते हैं, देखिए ये देखिए एकदम बिल्कुल न्यू हो गया, एकदम न्यू। ये जो दाग है ये लट्ठा का दाग है, गम का है, ये अभी पेट्रोल से या फिर तेल से निकल जाएगा। इसके बाद ये एकदम मजबूत हो जाएगा। आपका पेंट का वहाँ पर कराने का कोई झंझट नहीं है। पेंट में भी ऐसा आपको फिनिशिंग ऐसा ग्लोसी नहीं आ पाएगा जो हमने यहाँ पर दिया। पेंट मारने के बाद हार्डनर करना पड़ेगा तब इस तरह का ग्लोसी। आप देख पा रहे हैं टैंक का जो कलर है, इसका जो ग्लोसी देखिए और इसका ग्लोसी देखिए, कितना डिफरेंस है, कितना ज़्यादा ग्लोसी है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं ये रेड बीट कट रहा है, वो मडगार्ड में जो हमने बताया कार्बन फाइबर लगाया जहाँ पे, वहाँ पर ये लगेगा। ये जो जगह देख पा रहे हैं इस जगह पर जो है यहाँ पर ये रेड बीट लगेगा, देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा, काफ़ी खूबसूरत लगेगा। एक बार फिर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर इरफान आर्ट का जो ये कलाकारी किया है आकाश ने, ये पूरे में जो है मेड ब्लैक लगा करके छोटा छोटा अक्षर में इरफान आर्ट दुमका लिखा है, मेरे चैनल का नाम है, काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। और दोस्तों आप लोगों का बहुत सारा कमेंट्स रहता है कि हम कहाँ से हैं, मेरा एड्रेस क्या है, तो एड्रेस हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ रहता है। ये मेरा दुकान आप देख पा रहे हैं इस तरह से लुक है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये टावर चौक है दोस्तों, और ये टावर चौक दुमका टावर चौक से आपको सीधा डाउन आना है और यहाँ पर आकर के जो है इसी हाथ में शॉप है इरफान आर्ट दुमका के नाम से। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है मेरा एड्रेस दिया हुआ रहता है, आप वहाँ पर चेक कर लीजिएगा, नहीं चेक करते तो चेक कर लीजिएगा। और ये वीडियो अगर फेसबुक पे देख रहे हैं दोस्तों तो पेज को लाइक कर दीजिएगा और पेज को फॉलो कर दीजिएगा। यूट्यूब पर तो आपको पता ही है चैनल को सब्सक्राइब करना है। दोस्तों ये जो बीट लग रहा है काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, देख पा रहे हैं। हालांकि इस तरह का लैंग्वेज हमने कई बार इस वीडियो में बोल चुके हैं हम कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, लेकिन यहाँ पर वाकई में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। देखिए कार्बन फाइबर एंड ये जो ब्लू है डीप ब्लू, उसके साथ ये जो रेड का बीट है, साथ में आप व्हील में देख पा रहे हैं जो रेड है, इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। देखिए ब्लू कार्बन फाइबर और ये जो है रेड का जो है डिज़ाइन है। तो दोस्तों देख पा रहे हैं ये मडगार्ड में हमारा कंप्लीट हो गया। साथ ही साथ ये वाइजर में हमने स्मोक ब्रेक इंस्टॉल कर दिया है। आप देख पा रहे हैं एक जरा सा भी पता नहीं चल रहा है कि यहाँ पर कुछ लगाया गया है। ये आपको लगाना चाहिए। जो भी आपके पास होंडा एसपी बाइक है या फिर कोई भी ब्लैक बाइक है तो आप ये सब प्रोटेक्शन लगा करके रखिए, आपका जो है स्क्रैच वगैरह से बचा देगा। दूसरी बात, बाइक गिरती है तो ये डैमेज नहीं होगा, ये ऊपर का डैमेज होगा। आप देख पा रहे हैं ये ये जो पेपर है काफ़ी मोटा है, बहुत अच्छा थिकनेस में है, ये लगभग डेढ़ सौ माइक्रोन के आसपास का है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं आप ये जो जल लगा हुआ है दोस्तों, ये इसको अभी फिलहाल हम इस वीडियो में नहीं दिखाएंगे, दूसरा वीडियो में दिखाएंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा होगा। इसमें थोड़ा सा हमको मॉडिफाई करना है। और देख पा रहे हैं ये ग्रेवल को हमने कंप्लीट किया है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और टैंक में हम किसी और वीडियो में किसी दिखाएंगे आपको टैंक का मॉडिफाई। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करके फॉलो जरूर कर दीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों हम अगली वीडियो में किसी अच्छी टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।